Hello friends, welcome welcome back to my channel. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में Uttarakhand BSc Nursing 2022 की कट ऑफ कितनी रहने वाली है। जी हाँ दोस्तों, ये मोस्ट अवेटेड वीडियो है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट मुझसे पूछ रहे थे कि कट ऑफ कितनी जाने वाली है, तो मैंने सोचा कि वीडियो के फॉर्म में आपको पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे दूँ। एक्चुअली वीडियो मैं कल ही अपलोड कर दी थी, लेकिन कुछ हेल्थ इशूज़ होने के कारण ये वीडियो थोड़ी डिले हो गई। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखना, कभी स्किप मत करना ताकि आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके। और हाँ, अगर चैनल पर नए हो तो इसको सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि जैसे ही आपकी काउंसलिंग की डेट्स आती है तो पूरे काउंसलिंग का प्रोसीजर, किस तरीके से कॉलेज सेलेक्ट करना है, कैसे करके एडमिशन होगा, सारी डिटेल आपको इस चैनल पर मिलती रहे। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो हम डिस्कस करने वाले हैं bsc nursing की कट ऑफ कितनी रहने वाली है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आपके ओपन कोटा की। तो देखो, ओपन कोटा में क्या है कि आपके गर्ल प्लस बॉयज़ दोनों आ जाते हैं, ठीक है। आपको ओपन कोटा जो है वो गर्ल्स प्लस बॉयज़ यानी कि दोनों के लिए होता है। तो उसमें सबसे पहले हम बात करते हैं आपके अनरिजर्व कैटेगरी की। तो अनरिजर्व कैटेगरी यानी कि आपने Uttarakhand BSc Nursing का एंट्रेंस दिया है और आपने ओपन कोटा वहाँ पे लिख रखा है आपने उसमें, तो उसमें क्या है कि आपके अनरिजर्व कैटेगरी, आप जनरल से हो और आपने ओपन कोटा वहाँ पे लिखा है, तो आपके अगर 50 से लेके 52 तक मार्क्स आ रहे हैं तो आप क्या हो, सेफ जोन में हो, ठीक है। अगर आपके 50 से 52 तक मार्क्स आ रहे हैं तो आप सेफ जोन में हो, आपको Govt College अलॉट हो जाएगा। वहीं बात करें एससी कैटेगरी की, तो अगर आपके 41 से लेके 43 मार्क्स तक आ रहे हैं, मतलब आपके 1 से लेके 41 तक आ रहे हैं, तब तो आपको कॉलेज अलॉट हो गई होगा। लेकिन अगर आपके 41 से 43 मार्क्स तक भी आपके आ रहे हैं और आप एससी कैटेगरी से और आपने ओपन कोटा वहाँ पे फिल किया है, तो आपको जो है वो कॉलेज अलॉट हो जाएगा, एक Govt College मिल जाएगा। वहीं बात करेगा ओबीसी कैटेगरी की, तो उसमें अगर आपके 45 से 47 के बीच में आपके मार्क्स, मतलब 1 से लेके 45 47 के बीच तक भी आपके मार्क्स रह रहे हैं, तो आपको एक अच्छा Govt College जो है वो मिल जाएगा, गवर्नमेंट सीट अलॉट हो जाएगी। वहीं बात करेंगे एसटी कैटेगरी की, कि एसटी कैटेगरी में कट ऑफ कितनी जाने वाली है, तो अगर आपके 41 से लेके 43 मार्क्स तक भी हैं, 41 से लेके 43 मार्क्स तक भी आपके हैं, तो आपको जो है Govt College अलॉट हो जाएगा, गवर्नमेंट कॉलेज सीट मिल जाएगी। वहीं बात करें ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की, तो आपके 1 से लेके 42 तक मार्क्स हैं तो वो कॉलेज अलॉट हो गई होगा। लेकिन अगर आपके 44 तक भी मार्क्स जा रहे हैं तो आपको जो है गवर्नमेंट सीट अलॉट हो जाएगी। अब आपके अगर 44 पे कितनी रैंक आ रही है, क्योंकि एक मार्क्स पे बहुत सारी रैंक्स आती हैं, तो यहाँ मैंने आपको ओवरऑल बताया कि अगर 44 मार्क्स हैं, जिनके भी 44 मार्क्स हैं और रैंक कितनी भी जा रही है, हमारा 44 पे आप ये सपोज़ कर लो कि 44 मार्क्स हैं, उस पर आपकी 290 रैंक है, ठीक है। 290 से आपके 44 मार्क्स स्टार्ट हुए हैं, अब वो आपकी 310 तक भी गई है, एग्जाम्पल है आपका 310 तक भी गई है, तो उनको चांसेस बहुत ज़्यादा हैं कि आपकी जो कॉलेज है वो अलॉट हो जाएगा, ठीक है। तो अब ये मत बोलना कि मैम मेरी रैंक इतनी है लेकिन मार्क्स तो 52 आपने बोला था, मेरी रैंक तो इतनी आ रही है, ऐसा नहीं है। अगर 52 मार्क्स आपकी हैं, क्योंकि रैंक तो आपकी वेरिएशन आता रहता है, ठीक है। मार्क्स आपके सेम 52 मार्क्स में बहुत सारी रैंक होंगी आपकी। तो अगर आपके वन से लेकर फिफ्टी तक मार्क्स आ रहे हैं तब तो आपको कॉलेज अलॉट होगा ही होगा जनरल कैटेगरी में ओपन कोटा से। लेकिन अगर फिफ्टी से फिफ्टी टू तक ही मार्क्स जा रहे हैं और फिर रैंक आप देख सकते हो कि कितनी रैंक तक है, तो फिफ्टी टू मार्क्स आपकी हैं, रैंक भले आपकी जितनी भी जाए, फिफ्टी टू में आपकी जो भी रैंक जा रही है आपको कॉलेज जो है वो अलॉट हो जाएगा, ठीक है। ये बात हो गई ओपन कोटा की, इसमें आपके गर्ल्स प्लस बॉयज़ दोनों आते हैं। अब बात कर लेते हैं वुमेंस कोटा की। वुमेंस कोटा क्या होता है? तो देखो वुमेंस कोटा वो होता है जिसमें आपके uttarakhand के रेजिडेंस हो, यानी कि uttarakhand के यहाँ के स्थायी निवासी हो। क्योंकि देखो सबसे पहली बात है कि आपको uttarakhand में गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए तो आपको यहाँ का डोमिसाइल होना ज़रूरी है। अगर आपको यहाँ का डोमिसाइल नहीं है तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट नहीं होगा, ठीक है। अगर आपने फॉर्म में फिल करा था कि आप uttarakhand के रेजिडेंस हो प्लस आप गर्ल हो, ठीक है, इसमें ये कोटा जो है मेल्स के लिए नहीं होता है, सिर्फ फीमेल्स के लिए होता है। प्लस आप गर्ल हो, uttarakhand के रेजिडेंस हो, तो आपको ये कोटा अप्लाई होता है, ठीक है। तो इसमें आपके क्या आता है कि इसमें जनरल कैटेगरी में अगर आपके 46 से लेके 48 मार्क्स तक भी हैं, आपके जनरल कैटेगरी में 46 से लेके 48 मार्क्स तक भी हैं, रैंक आपकी जितनी भी जा रही है इसमें, ठीक है, तो आपको एक गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट हो जाएगा। वहीं बात करें एससी कैटेगरी की, तो 40 से लेके 42 मार्क्स तक आपके अगर हैं, 40 से लेके 42 मार्क्स तक भी आपकी हैं, तो आपको क्या है गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट हो जाएगा, अच्छा गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा वुमेन कोटा से, ठीक है, uttarakhand वुमेन कोटा, ठीक है। वहीं बात करें ओबीसी कैटेगरी की, तो आपके 43 से 45 मार्क्स तक आ रहे हैं, 1 से 43 तक तो मिलेगा, लेकिन उसके बाद भी 43 से 45 के बीच में भी आपके मार्क्स रह रहे हैं, तो आपको क्या है गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट हो जाएगा। ये बात करें ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की, तो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में आपके 41 से लेके 43 मार्क्स तक भी आपके आ रहे हैं, रैंक आपकी जो भी जा रही हो 43 मार्क्स पे वो आप देख लेना, तो आपको ये गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ मैंने आपको मार्क्स बताए हैं, रैंक आपकी जितनी जा रही है वो आप खुद से देख सकते हो अपने रिजल्ट में कि आपकी रैंक कितनी है। आपकी माना 42 मार्क्स है ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में, रैंक जितनी भी गई हो आप वो अपने, अपने जो रिजल्ट आया था उसमें देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ मैंने ये बताया, लेकिन ये सिर्फ आपका फर्स्ट काउंसलिंग के लिए है, ठीक है, ये फर्स्ट काउंसलिंग के लिए वैलिड है। सेकंड काउंसलिंग के में क्या होगा कि देखो फर्स्ट काउंसलिंग में माना कि आपकी जितनी भी 352 सीट्स हैं आपकी, ठीक है, uttarakhand में लास्ट ईयर के डेटा के अकॉर्डिंग बता रही हूँ मैं आपको, 352 सीट्स हैं। तो अब आपके ठीक है 352 सीट्स हैं, तो फर्स्ट राउंड में 352 स्टूडेंट तो काउंसलिंग नहीं कराएंगे, ठीक है। ऐसा तो है नहीं कि फर्स्ट राउंड में आपकी सारी सीट फुल हो जाए, नहीं होता ऐसा। तो क्या होगा कि सेकेंड राउंड में आपके कुछ सीट्स वैकेंट रह जाएंगी, उन पर काउंसलिंग होगी, तो यही मार्क्स आपके आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। यही आपकी जो जनरल कैटेगरी के ओपन वुमेन कोटा की सीट थी 46 से 48 मार्क्स तक मिल रही थी, तो हो सकता है सेकंड काउंसलिंग में आपकी ये 52 तक भी पहुंच जाए, ठीक है, 52 वाले को भी मिल जाए। ऐसे थर्ड काउंसलिंग में और आगे बढ़ सकती है, ठीक है। तो सेकेंड और थर्ड के लिए आपकी अलग से कट ऑफ वीडियो बना दूंगी मैं जब आपकी काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी।
लेकिन ये फर्स्ट राउंड के लिए है। और हाँ, अब मुझसे बहुत सारे लोग ये पूछ रहे थे कि हमें हल्द्वानी मिल जाएगा, दून मिल जाएगा। तो देखो हल्द्वानी और दून क्या है, आपके मोस्ट ज़्यादा प्रायोरिटी आपकी जो बच्चों की रहती है वो हल्द्वानी और दून की ही रहती है, क्योंकि आपके वहाँ के हॉस्पिटल बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, बहुत ज़्यादा सीखने को मिलता है आपको। तो उनकी कट ऑफ की वीडियो मैं अलग से बना दूँगी कि हल्द्वानी कितने मार्क्स मिलेगा और दून कितने मार्क्स पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन ये ओवरऑल मैंने बताया है आपको कि आपके फर्स्ट राउंड में अगर आपके इतने इतने मार्क्स बन रहे हैं कि इतनी इस कैटेगरी पे इतने इतने मार्क्स आपके बन रहे हैं तो आपको एक गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट हो जाएगा। तो आई होप कि अब आपके जितने भी डाउट्स थे वो सारे क्लियर हो गए होंगे, क्योंकि हर किसी के कमेंट का रिप्लाई करना पॉसिबल नहीं होता है कि हाँ आपके इतने मार्क्स आपको कॉलेज अलॉट होगा या नहीं होगा। इसलिए मैंने सोचा कि आपके लिए पूरी प्रॉपर वीडियो बना दूँ जिसमें आपको अच्छे से समझ आ जाए। तो अगर आपको समझ आ गया है, आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही है, तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर कर देना। चैनल पे नए हो तो इसको सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि जैसे ही कोई भी नए अपडेट्स आते हैं आपके काउंसलिंग से रिगार्डिंग या कुछ भी नए अपडेट्स आते हैं आपके, तो सबसे पहले आपको इस चैनल पे मिल जाए। और हाँ, अगर फिर भी कोई डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हो। और हाँ, इंस्टाग्राम पर आपने फॉलो नहीं करा है तो मुझे आपके मैसेजेस नहीं दिख पाते हैं, इसलिए प्लीज़ फॉलो कर लेना, तभी मुझे आपके मैसेजेस ऊपर शो होते हैं। फिर आप बोलते हो कि आपके मैसेज का रिप्लाई नहीं दिया, इसलिए इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना। दोनों के लिंक यहाँ मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूँगी। Thanks and have a nice day.